आज का जो टॉपिक है सास भी कभी किसी की बेटी थी सही सुना सास भी कभी किसी की बेटी थी तो बेसिकली क्या होता कि यह राज कल न जो सास होती किसी घर से जब बहु आती है तो जो बहु है उस लड़की को बहु को ऐसे ट्रीट करती किया यह सचमे ही बहु है मतलब भेदभाव, जगड़े मतलब बहु को अपने बेटी के रूप नहीं मानते अब इसलिए नहीं होता है और दूसरा क्या कि दोनों में मेल खाता है नहीं है कभी दहेज का चकर बलाए कभी सबजी अच्छी नहीं बनाई कभी कोच, कभी कोच, बहुत सारी चीजे अब देखी, मेरा एक मंत्र है, मेरा एक सदांत है मेरा ही कहना है कि पहले तो उस बहु को अपनी बेटी समझे उस बहु को अपनी बेटी समझे तब ही जाकर दोनों में मैच होगा बाते मिलेगी और दूसरा, सास को यह सोच का चीजे कि जो बहु है आपकी बहु बनकर इस बहँ करो आप ऑप अपके जेगे मही किसे की बहु थी बहु थी, बहु बनी, उससे पहले किसी की बेटी थी उससे पहले ऐसे ही च्छुकी बिच्ची थी वह जो सास है राइट जो सास है किसी की बेटी थी अब उस माबाप ने प्यास पाला प्रोशा पड़ा किया शादी की शादी के निगवाद बहु बनी राइट बहु बनने के बाद फिर बच्चे हुए बच्चे होने के बाद उस बहु के बेटी जो हुए बेटे में शादी की श क्या बनी सास लिकिर सास जब बनी तो सास बनने के बाद उस बहु के साथ इतना भेदवाओ क्यों कि याद किजिए रोज सास बहु को इतना डागती फटगाडती लड़े और चगड़े और बात मैची निवरा दिन मलब कोई दिन ऐसा निकी लड़ाय की बिना गुजर ने रि कि सास को पहले उस बहु के जगे रखके देखिए कि वह सास भी कभी बहु थी बहु से पहले किसी की बैटी थी बैटी मुझे भी ऐसास हो था कि नहीं करना चाहिए बिल्कुल नहीं करना चाहिए तो पहले उसको अत्याचार करने से पहले उसके जिगह रखके देखिए कि आप भी कभी किसी जिगह थी राइट आज का टॉपिक यही है कि साज भी कहुई किसी की बहु थी साज भी कभी किसी की बेटी थी तो गाई आज का यही एस वीडियो में अच्छा लगाओ तो लाइक शियर सब्सक्राइब ज़रू करें बाकि वोल इती युग नेक्स वीडियो था तक के लिए गुड़ बाइ था क्या है क्या हुआ है